Assalamualaikum Dosto, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। दोस्तों आज की वीडियो में हम saudi Arabia की कुछ बड़ी और इंपॉर्टेंट जो अपडेट आ रही है वो आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं। अगर आप saudi Arabia में रहते हैं, saudi Arabia के हालात वाक़यात से वाकिफ़ रहना चाहते हैं, इस वीडियो को आप सबसे लेकर आखिर तक जरूर देखें। और साथ में जो दोस्त वीडियो को लाइक करते हैं उन तमाम दोस्तों का बहुत बहुत शुक्रिया। और जो दोस्त नए हैं चैनल पर उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ, पूरी की अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। दोस्तों पहली अपडेट यह है कि Saudi ministry of human resources की तरफ से अपडेट जारी करके बताया गया है कि saudi Arabia के अंदर डोमेस्टिक वर्कर के इंश्योरेंस के हवाले से नियम कानून तैयार किए जा रहे हैं और काम पूरा होते ही इसका ऐलान कर दिया जाएगा। जी दोस्तों, saudi Arabia के अंदर जो डोमेस्टिक वर्कर आएंगे उनके लिए अब इंश्योरेंस कफील को लेना ज़रूरी होगा। पहले दो साल का इंश्योरेंस लेना ज़रूरी होगा, बाद में कफील चाहे तो इंश्योरेंस का रिन्यूअल करे चाहे तो ना करे, ये उसकी मर्जी होगी, लेकिन पहले दो साल के लिए वर्कर का इंश्योरेंस लेना ज़रूरी होगा। अब इंश्योरेंस से कफील और जो वर्कर है उसको क्या-क्या फ़ायदे होंगे, तो यहाँ पर सबसे पहले बात कफील के हवाले से बताया गया है कि अगर वर्कर की मौत हो जाती है या वर्कर अपने कफील के पास से फरार हो जाता है, भाग जाता है, तो इस सूरत में जो इंश्योरेंस कंपनी होगी वो वर्कर को नया डोमेस्टिक वर्कर जो है वो प्रदान करेगी। या यूँ कह लें जो डोमेस्टिक वर्कर को भर्ती करने वाली एजेंसी होगी वो कफील को नया डोमेस्टिक वर्कर जो है वो प्रदान करेगी। इसके साथ ही आगे बताया गया है कि अगर वर्कर ड्यूटी नहीं कर पा रहा है, यानी काम नहीं कर पा रहा है, या किसी तरह की वो कोई बीमारी में शामिल है, कोई गंभीर बीमारी उसको हो चुकी है और वो काम करने में असमर्थ है, तो ऐसी सूरत में भी जो भर्ती एजेंसी होगी वो कफील को नया डोमेस्टिक वर्कर जो है वो प्रदान करेगी। इसके साथ ही यहाँ पर वर्कर के हवाले से बताया गया है कि अगर वर्कर काम के दौरान उसको किसी तरह की कोई चोट आ जाती है या फिर कोई उसके जिस्म का हिस्सा डैमेज हो जाता है, नहीं वो विकलांग हो जाता है या फिर वर्कर की मौत हो जाती है, तो ऐसी सूरत में जो भर्ती एजेंसी होगी वो वर्कर को मुआवजा देगी। और साथ में यहाँ पर यह बताया गया है कि जो वर्कर की डेड बॉडी होगी वो भी उसके देश भेजने का जो भी खर्चा होगा वो भर्ती एजेंसी ही उठाएगी। इसके साथ ही यहाँ पर यह भी बताया गया है कि अगर कफील की तरफ से वर्कर को सैलरी अदा नहीं की जा रही है तो इस सूरत में जो भर्ती एजेंसी होगी वो वर्कर को सैलरी अदा करेगी। जबकि अगर कफील की मौत हो जाती है और वर्कर को सैलरी वगैरह नहीं मिल पा रही है तो इसकी भी जिम्मेदारी जो है वो भर्ती एजेंसी की होगी कि वो वर्कर को सैलरी वगैरह जो है वो पे करे। तो यहाँ पर वर्कर का भी फ़ायदा होगा और कफील का भी फ़ायदा होगा। तो अब जो भी डोमेस्टिक वर्कर नए वीजे पर saudi Arabia आएंगे उनको दो साल का इंश्योरेंस जो है वो लेना होगा। अभी फिलहाल इसका ऐलान नहीं किया गया, जिसे इसका ऐलान किया जाता है तो इंशाल्लाह आपको ज़रूर से अपडेट। इसके साथ ही दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने saudi Arabia के अंदर दो तरह की गाड़ी वेंच और ट्रालर के लिए नया कानून लागू करने का ऐलान किया है।
26 नवंबर 2022 से ये कानून जो है शुरू कर दिया जाएगा। सऊदी पब्लिक ट्रांसपोर्ट अथॉरिटी ने बयान में कहा कि गाड़ियों को ले जाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली वेंच और ट्रालर का रंग एक जैसा होना चाहिए। लोगो और जो बुनियादी जानकारी है वो भी एक जैसी ही दर्ज की जानी चाहिए। यानी कि सऊदी अरब के अंदर जो ऐसी गाड़ियां होती हैं जिस पर जो ट्रालर होते हैं, जिस पर कई गाड़ियां जो हैं वो लदी हुई होती हैं, या फिर जो गाड़ियां ख़राब हो जाती हैं उसको उठाने के लिए दूसरी जो वेंच गाड़ी आती है उसका और जो ट्रालर है उसका रंग एक जैसा होना चाहिए और जो लोगो और बुनियादी जानकारी है वो भी एक जैसी ही दर्ज होनी चाहिए। यहाँ पर अपडेट में ये भी बताया गया है कि इस कानून से इसमें जो गैर मुल्की काम कर रहे हैं सऊदियों के नाम से उनका भी खात्मा हो जाएगा। तो ये एक बुरी खबर है कि जो भी गैर मुल्की इस काम को अभी कर रहे हैं सऊदियों के नाम से, उनको जो है वो तकरीबन ये काम को जो है वो फिर छोड़ना पड़ सकता है। इसके साथ दोस्तों अगली अपडेट ये है कि सऊदी अरब में ऐसे लोगों का इकामा अब रिन्यूअल नहीं हो सकता है जिनके पासपोर्ट में छः महीने से कम का टाइम बचा हो। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पासपोर्ट में छः महीने से कम का वक्त बचा है और अपने इकामे को आप रिन्यूअल करना चाहते हैं तो आपका इकामा जो है वो रिन्यूअल नहीं होगा। सऊदी जवाजात से एक शख्स ने सवाल पूछा कि मेरे इकामे में मेरा इकामे को रिन्यूअल करवाना है जबकि पासपोर्ट में ज़्यादा टाइम नहीं है, क्या मेरा इकामा रिन्यूअल हो सकता है या नहीं? तो इस सवाल का जवाब देते हुए सऊदी जवाजात ने कहा कि अगर आपके पासपोर्ट में छः महीने से कम का टाइम बचा हुआ है तो इस सूरत में आपके इकामे का रिन्यूअल नहीं होगा। इकामे का रिन्यूअल करवाने के लिए ज़रूरी है कि आपके पासपोर्ट में छः महीने से ज़्यादा का वक्त होना चाहिए। तो अगर आपके पासपोर्ट में छः महीने से कम का वक्त है तो फिर सबसे पहले आपको अपने पासपोर्ट को रिन्यूअल करवाना होगा, उसके बाद फिर आपका इकामा जो है वो रिन्यू किया जाएगा। इसके साथ ही अगली अपडेट ये है कि एक जानकारी आपको दे दें कि सऊदी सेंट्रल बैंक सामान्य 25 सितंबर से 1 अक्टूबर 2022 तक का सऊदी अरब के अंदर जो ख़रीदे गए आंकड़े हैं, यानी जो सामान ख़रीदे गए उसके जो आंकड़े हैं वो जारी किए हैं। अपडेट के मुताबिक बताया यह गया है कि पिछले एक हफ्ते के दौरान 12.8 अरब रियाल के सामान जो हैं वो सऊदी अरबिया के अंदर ख़रीदे गए हैं, जो कि पिछले हफ्ते के तुलना में इस हफ्ते 23.2 परसेंट ज़्यादा सामान जो है वो खरीदे गए। यानी पिछले एक हफ्ते में सऊदी अरब भर में तकरीबन तेरह अरब रियाल के सामान जो हैं वो खरीदे। तो दोस्तों ये थी आज की सऊदी अरब की कुछ बड़ी और इम्पोर्टेंट अपडेट, इंपॉर्टेंट जानकारी जो आप लोगों के साथ शेयर कर दी गई। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो, ये जानकारी आपको अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करके जाएं। जो दो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो देखने के दोस्तों बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखें। खुदा।